इतना बेहतरीन काम किया ना टाटा कंपनी ने यार, सैल्यूट करता हूँ भाई मैं।
टाटा ग्रुप तो भैया टाटा कंपनी का लोहा जहाँ चला जाता है वहाँ तो।
जय हिंद एवरीवन। आज जो आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं उसका नाम है Tata quick reaction fighting vehicle. इस टॉपिक पे खान सर ने वीडियो बनाई है जिस पे हमारे पड़ोसी देश के कुछ लोगों ने रिएक्शन दिया है। तो चलिए देखते हैं। ORIGINAL VIDEO के लिंक आपको description में मिल जाएंगे, सो उसे भी ज़रूर चेकआउट करें। मैं आपसे मिलता हूं वीडियो के लास्ट में।
जय हिंद। देखिए, टाटा ने अभी हाल ही में फोर बाई फोर इंजन का बख्तरबंद यानी आर्मर्ड व्हीकल बनाया है। इसका नाम रखा गया है क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल। ये तुरंत त्वरित कार्रवाई के लिए होगा। ये इसकी खासियत समझते हैं, ये युद्ध के मैदान में पूरी तरह से गेम चेंजर साबित होने वाला है। एक्चुअली आप देखिएगा, गलवान घाटी जब इंसिडेंस हुआ था आज से दो साल पहले, तो चाइनीज जो थे सब गलवान में इस तरह के बख्तरबंद गाड़ियां लेके चले आए थे। और इनके बाद आप देखे थे एक झड़प हुई थी जिसमें हमारे कर्नल संतोष बाबू और बहुत सारे जवान हमारे शहीद हो गए थे। तो उसी समय इसकी महसूस की गई थी कमी, तो टाटा ग्रुप ने इसको बनाने के लिए आगे आया था और टाटा ग्रुप फाइनली बना के लाया अपना क्विक रिएक्शन फाइटिंग व्हीकल। ये इतना भारी भरकम, इतना बड़ा है, इक्कीस फीट इसकी लंबाई है, आठ फीट इसकी चौड़ाई है इस बख्तरबंद गाड़ी की। ये चौदह टन वजनी है, एक समझिए तोप के वजन का है, चौदह टन, और दो टन का पेलोड लेके जा सकता है। यानी अपने साथ ये बहुत ज्यादा मात्रा में मतलब पेलोड हथियार को भी साथ में ट्रांसफर कर सकता है। इसमें भारी भरकम इंजन लगाया गया है, दो सौ चालीस एचपी का इंजन लगाया गया है, छह गियर के साथ है। ये फोर बाई फोर है, यानी इसके चारों जो चक्के हैं वो इंजन से चलेंगे, ये वाले पीछे वाले भी दोनों और आगे वाले भी दोनों चलेंगे। अमूमन गाड़ियां जो होती हैं वो टू बाई फोर होती है, यानी पावर किसी दो ही चक्के को मिलता है, जबकि ये टू बाई टू नहीं है बल्कि ये फोर व्हील ड्राइव है, पूरा का पूरा इसके साथ चलेगा। इतने हैवी इंजन लगने की वजह से इसमें पावर जबरदस्त रहता है। और इसका ग्राउंड क्लियरेंस देखेंगे जमीन से ऊंचाई तो तीन सौ पंद्रह एम एम है, जिस वजह से ये किसी भी ऊबड़ खाबड़ एरिया में ईजिली जा सकता है और फोर बाई फोर होने की वजह से कहीं नहीं फंसेगा। अगला चक्का फंसेगा तो पिछला खींच लेगा, बालू में कहीं पे भी नहीं धंसने वाला है। इतना भारी भरकम इंजन की वजह से चौदह टन वजनी इस बख्तरबंद गाड़ी को अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार देता है यह इंजन। बॉर्डर एरिया में सबसे डिफिकल्ट होता है वहाँ का टेरेन, वहाँ की जगह है, सड़कें उतनी अच्छी नहीं रहती हैं, युद्ध के एरिया में तो और सड़कें टूट जाती है, तो इस कंडीशन में टायर फटने का और टायर के फंस जाने का बहुत बड़ा समस्या रहता है। इसलिए इसमें अलग टाइप का एक स्पेयर टायर भी दिया गया एक्स्ट्रा, साथ में जो इसमें टायर की टेक्नोलॉजी यूज की गई है, रन फ्लैट टायर यूज किया गया है। रन फ्लैट टायर की खासियत ये होती है कि अगर इस ये पंचर नहीं हो, मतलब पंचर भी हो गया तो कोई दिक्कत नहीं, इसका जो साइड वॉल होता है बहुत हार्ड बनाया जाता है, जिस वजह से ये पचकता नहीं है और ये पंचर होने के बावजूद भी ये आगे बढ़ते रह सकता है। तो ये उसकी सबसे बड़ी खासियत है। साथ में इसे माइन प्रूफ बनाया गया। दुश्मन के एरिया में एंटी टैंक या माइंस लगा दिए जाते हैं, जिस पर अगर वाहनें चढ़ती हैं तो ब्लास्ट कर जाती हैं, तो ये माइन प्रूफ बनाया गया है, इसके नीचे किसी भी एक्सप्लोसिव का असर नहीं पड़ेगा, ब्लास्ट प्रूफ बनाया गया है।
आईडी वगैरह ब्लास्ट कर देते हैं, कभी देखते होंगे नक्सल वगैरह रास्ते में गाड़ी उड़ा देते हैं। पुलवामा में जिस तरह का अटैक हुआ था, उस तरह के लिए इसको ब्लास्ट होगा तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। सबसे बड़ा दिक्कत होता है ब्लास्ट के बाद जहरीली गैस निकलती है और वो अंदर चली आती है तो उससे मौत हो जाती है। तो उसके लिए आपको 24 घंटा ये मास्क पहन के बैठना पड़ेगा, इसकी ज़रूरत नहीं है उसमें। इसे इस तरह से बनाया गया है कि इसके अंदर जहरीली गैस नहीं जा सकती है, यहाँ फिल्टर लगाया गया है। जहरीली गैस को जितना भी हानिकारक होता है उसे फिल्टर करके ही अंदर भेजता है, इसलिए इसे किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। इसे बुलेट प्रूफ बनाया गया है। 90 डिग्री पे जब गोली आती है एकदम सीधा 90 डिग्री पे तो बहुत घातक होती है। तो अगर 90 डिग्री के एंगल पर और महज 10 मीटर से भी अगर इस पर गोली चलाया जाएगा तो इसका मटेरियल इतना हार्ड है कि इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बैलिस्टिक मटेरियल से इसे बनाया गया है, कोई भी गोली वगैरह का ये असर नहीं करता है, जहां भी होगा ये वापस में खुद से उसको रिकवर कर सकता है, इतना मजबूत बनाया गया। इसकी मजबूती का एक और रीजन क्या है कि इसका जो ये आर्मर्ड ये पिछला हिस्सा है, ये जिसमें सैनिक बैठते हैं, ये सिंगल सीट के मेटल मटेरियल से बना है, इसमें कहीं ज्वाइंट नहीं मिलेगा आपको, पूरा एक सिंगल सीट से इसे बनाया गया है, तो जो इसे और भी मजबूती प्रदान करता है। अगर इसके अंदर की बात करेंगे फायरिंग पॉइंट्स के, तो अंदर गाड़ी के अंदर रहते हुए इसमें से गन निकाल के फायर किया जा सकता है और उधर से कोई फायर नहीं कर पाएगा। ये शीशा भी इसका बुलेट प्रूफ है, आगे से भी बुलेट प्रूफ है। तो 10 इसमें फायरिंग पॉइंट दिए गए हैं जो इस साइड दोनों साइड से और पीछे से फायर कर सकता है। साथ में ऊपर में एक मशीन गन के लिए जगह दिया गया है और उसे कवर प्रोटेक्शन दिया गया है। 360 डिग्री पे ये घूम सकता है, ऊपर से साथ में इसके कवर रहेगा और इजीली किसी भी एरिया में ये आराम से जाके वहां पे डोमिनेट कर सकता है। इसके अंदर 14 ट्रूप्स के रखने की जगह दी गई है, 14 ट्रूप्स इसके अंदर रहेंगे और उतरने के लिए पीछे से खुलेगा, ये दरवाजा इसका पीछे से खुलता है। पीछे से खुलने से फायदा ये होता है तेजी से सैनिक वहां से उतर सकते हैं। और साथ में अगर कोई चीज पीछे से खुलती है तो गाड़ियों को, दो गाड़ियों को लाइन से लगा के एक अच्छा खासा कवर बनाया जा सकता है। तो कवरिंग फायर में भी अगर गाड़ी आगे रख दिया जाए और पीछे से कवर फायर करते हुए भी हमारी सेना आगे मूव कर सकती है। इसमें सैटेलाइट कम्युनिकेशन को भी ऐड किया गया है, एंटीना सैटेलाइट कम्युनिकेशन, ताकि किसी भी दुर्गम एरिया में जाएगा तो वहां नेटवर्क की बहुत बड़ी समस्या आती है, अगर कोई इमरजेंसी आता है तो वहां पे सैटेलाइट कम्युनिकेशन ये इजीली वहां पर कर सकता है। इसके अंदर थर्मल कैमरा दिया गया है, यहाँ पे आगे थर्मल कैमरा दिया गया। थर्मल कैमरा आदमी को नहीं देखता है, वो टेम्परेचर देखता है। जो भी इंसान जिंदा रहता है उसके बॉडी का टेम्परेचर सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ये को सैंतीस डिग्री उसके आसपास के टेम्परेचर को ये इजीली पकड़ लेगा। तो अगर कोई झाड़ियों के पीछे छुपा है या कोई चादर ओढ़ लिया है तो इसको कोई मतलब नहीं बनता है कि आप चादर ओढ़े हैं कि झाड़ी के पीछे छुपे हैं कि पेड़ पे छुपे हैं, ये तो देखता ही नहीं है इंसान को, ये तो टेम्परेचर बताता है। जहां टेम्परेचर रहेगा वहां पे ये व्हाइट कलर का कर देगा। अब देखिए ये भाई लग रहा है इसको कि झाड़ी के पीछे छुपा है तो बहुत सेफ है, बकलोलवा को नहीं, सबको देखिए ये जंगल में भाग रहा है सब, जैसे नक्सलाइट वगैरह कश्मीर में घुसपैठ जंगल में भाग जाते हैं, इसको लग रहा है पेड़ के पीछे छुपे हैं तो हमको कोई नहीं देखेगा। थर्मल कैमरा है तो इसमें थर्मल कैमरा जो है काफी हेल्प करेगा। साथ में अंधेरे में रात के समय नाइट विजन इसमें फैसिलिटीज दी गई है। ये इजीली नाइट विजन में देख सकता है अंधेरे में कौन कहाँ पर है और वहां पर जाके ये अपने फायरिंग पॉइंट से उस पर हमला कर सकता है। इसकी प्रोडक्शन भी चालू कर दिया गया है। टाटा ने इसका बहुत बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन भी कर रहा है पुणे की फैक्ट्री से। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था हमारे हर तरह की सेनाओं के लिए। साथ में टाटा ने इसका प्रोडक्शन करके और गलवान घाटी में पहुंचा भी दिया, जहां पर चाइना वाले अपना वो गाड़ी लेके आए थे सब, वहां टाटा ने पहुंचा दिया इसको। इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। देखिएगा हमारे नक्सल नक्सल क्षेत्र में वहां पे जो सैनिक जाते हैं, या पुलवामा में देखिए ऐसे ट्रक से जा रहे थे लोग, ब्लास्ट करके उड़ा दिया गया, चारों ओर से घेर के अचानक हमला कर देते हैं, उसे अम्बुश कहा जाता है टेक्निकल भाषा में। तो अम्बुश में तो एकदम खतरनाक का, काम आएगा। चारों ओर से घेरो ससुरा, इसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, बम बारूद कुछ भी मारते रहो, अंदर से इसमें बैठे हैं सब, इनके अब्बा लोग मार के उड़ा देगा सब यहाँ पर। तो ये नक्सल के लिए, काउंटर टेररिज्म के लिए या फिर बॉर्डर पे फॉरवर्ड पोस्ट के लिए ये बहुत ज़्यादा जरूरी था। टाटा ने बहुत बेहतरीन काम किया है और साथ में टाटा ने अब इसका एक्सपोर्ट भी चालू कर दिया। यूएन की जो पीस कीपिंग फोर्स अफ्रीका में लगी है, उनको भी टाटा ने इसके दो यूनिट की सप्लाई कर दी है। तो इस सब सेक्टर में प्राइवेट कंपनियों को आने से बहुत बेहतरीन है। और वैसे भी पता है कि टाटा के पास लोहे की तो कोई कमी नहीं है, टाटा का लोहा जहां जाता है वहां अपना धूम मचाता है। वैसे टाटा की तो नॉर्मल गाड़ी भी इन गधों के वाली गाड़ी से तो तगड़ा ही रहती है, हालांकि अब इनके लिए बुरा दिन चालू हो गया है। तो डिफेंस सेक्टर में जो प्राइवेट कंपनी आई हैं इनसे काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ है। डिफेंस में इसी तरह अडानी डिफेंस भी है, साथ में कल्याणी डिफेंस जो है, कल्याणी ग्रुप ने, उसने भी एक बख्तरबंद गाड़ी बनाया है, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। और अभी जो एनडीए का एग्जाम आ रहा है, एनडीए सेकेंड सितंबर फर्स्ट वीक में जो आपका है, तो उसके लिए सुपर फास्ट आपका क्लास रहेगा। एक महीना बचा है गिन के, इसमें पूरी टीम लगेगी एनडीए वाले लोगों के लिए। और जो भी गांव के दूर दराज के लड़के हैं एनडीए के लिए जो बड़े भारी भरकम फीस नहीं दे पा रहे थे दिल्ली इलाहाबाद जाके, उन लोग के लिए एकदम ये सुपर फास्ट बैच है टू नाइन्टी नाइन में, दो सौ निन्यानवे। पूरी टीम लगेगी, शाम को आपको पूरा क्लास लिया जाएगा चार बजे से सात बजे तक। तो जो लास्ट फेज में अभी तैयारी पे हैं वो लोग इसमें इनरोल हो जाएंगे। बाकी ये सब चीज़ों के क्लासेज आपके चल रहे हैं, ज्योग्राफी नौ बजे, वर्ल्ड मैप, ये सब क्लासेज आपके चल रहे हैं। पढ़ाई को पैरेलल जारी रखिएगा और निरंतर कोशिश करते रहिएगा, वरना थोड़ी सी भी लापरवाही होगी तो फेल होने वाले एक ही दो नंबर से फेल होते हैं। तो सब लोग मन लगा के पढ़ाई कीजिएगा।
कमाल की गाड़ी बनाई और खान सर ने क्या एक्सप्लेन किया, मतलब कि यार चौदह टन का ट्रक है, दो टन वजन लेके जा सकता है, मतलब गोली क्या नीचे बम भी हो, माइन भी हो, वो भी ब्लास्ट करे तो इस ट्रक को घंटा
आप बिल्कुल।
वाकई यार टाटा ने तो कमाल नहीं कर
फर्क नहीं।
टाटा तो कमाल कर दिया यार, टाटा को बहुत आगे निकल गया।
दिया। हम्म हम्म। ज़बरदस्त, कोई उसमें फीचर ऐसा नहीं था जो उसने ज़रूरत थी और दिया ना हो।
छोड़ दिया हो। दिया ना।
सबसे पहले तो हम भाई इसके जो फ्यूचर हैं वो सोच सोच के देख देख कर भाई परेशान हो रहे हैं कि भाई इतना अच्छा व्हीकल बनाया और वो भी made in India में, और वो भी टाटा फैक्ट टाटा ने भाई खुद तैयार किया है और बहुत ही भाई अच्छा है, इसके फ्यूचर बहुत ही।
सो गाइस, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट पिन में जय हिंद जरूर लिखें।